हेलो दोस्तों, welcome to a new video. इस वीडियो में हम जानेंगे कि COVID सिचुएशन जो INDIA में इस वक्त चल रहा है, जो कि काफ़ी ख़राब सिचुएशन चल रही है, हम कब तक एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये सिचुएशन ठीक हो जाएगी। तो इस वीडियो के द्वारा हम देखते हैं कि डेटा क्या बोलता है कि बाकी कंट्रीज़ में क्या सिचुएशन रही है और INDIA में अगर वही ट्रेंड फॉलो होता है तो कब तक हमारे यहाँ पे COVID सिचुएशन ठीक हो जाएगी। अगर हम देश विदेश की कंट्रीज़ में देखें तो अभी तक जो पहली छः कंट्रीज़ हैं जिनमें सबसे ज़्यादा केसेस पाए गए हैं वो है United States, India, Brazil, France, Turkey और रशिया। यूनाइटेड स्टेट्स में तीन करोड़ से ज़्यादा लोगों को COVID हो गया है। INDIA में दो पॉइंट आठ को, ब्राज़ील में डेढ़ करोड़ के आसपास, फ्रांस, टर्की और रशिया में पचास पचास लाख लोगों को COVID हो गया है। अगर आप पॉपुलेशन से इसको कंपेयर करें तो यूनाइटेड स्टेट्स में उनकी दस परसेंट पॉपुलेशन को COVID हो गया था और INDIA में ये सिर्फ दो परसेंट है। अगर ब्राज़ील, फ्रांस और टर्की में देखें तो ये आठ से छः परसेंट तक है। इसके अलावा एक और इम्पोर्टेंट फैक्टर जो कि यहाँ पे होगा कि वहाँ पे डेवलपमेंट इंडेक्स क्या है उस कंट्री का, जिससे कि ये निर्धारित होता है कि लोगों का बिहेवियर पैटर्न और बाकी फैसिलिटीज़ कैसी हैं जिससे जो कि COVID को रिमूव करने में हेल्प कर सकें। तो उसमें अगर देखेंगे तो INDIA और ब्राज़ील बहुत ही पीछे छूट जाता है। INDIA का one thirty one two thousand nineteen के डेटा के हिसाब से और ब्राज़ील का एटी फोर है। तो अगर हम अब दोस्तों देखते हैं तो कि COVID का ट्रेंड बेसिकली जब से COVID आया है तब से इन कंट्रीज़ में COVID का ट्रेंड कैसा रहा है, किस तरह से COVID के केसेस बढ़ रहे हैं। अब यहाँ पे अगर देखेंगे तो you United state में पिछले सोलह महीने में ग्यारहवें महीने के बाद से ये ट्रेंड नीचे आना शुरू हो गया। INDIA में ये पिछले तीन महीने से बढ़ रहा है, ब्राज़ील में ये कांस्टेंट जा रहा है, फ्रांस में भी पिछले कुछ महीनों में कम हुआ है, टर्की में भी कम हुआ है और रशिया में भी कम हुआ है। तो क्या रीज़न हो सकता है कि पिछले चार पाँच महीने में सब जगह अचानक से ये केसेस कम होने लग गए हैं? क्योंकि कंट्री तो यूएसए और फ्रांस देखा जाए तो दोनों डेवलप्ड इंडेक्स वाइज अच्छी है, रशिया में भी रैंक पचास के आसपास है। तो क्या रीज़न है कि सभी कंट्रीज़ नीचे जा रही हैं? ये इसको आगे की वीडियो में देखते हैं। अगर आप इन ग्राफ्स को देखेंगे तो ये रेड वाला ग्राफ आपको वही वाले केसेस दिखा रहा है कि कितने करोड़ केसेस एक कंट्री में है। ये जो लाइट ग्रीन कलर की लाइन है ये आपको दिखा रही है कि कितने केसेस को पहली वैक्सीनेशन मिल चुकी है। और अगर डार्क ग्रीन लाइन देखेंगे तो ये बताता है कि कितने लोगों को आपकी फुल डोज मिल चुकी है COVID वैक्सीनेशन की। और यही एक मेन रीज़न है कि बाकी कंट्रीज़ में COVID केसेस INDIA से जल्दी रिकवर हो रहे हैं। अगर आप देखेंगे तो अमेरिका ने अपने पचास परसेंट से ज़्यादा पॉपुलेशन को एक कम से कम एक डोज दे दिया है। और अगर आप दूसरी पॉपुलेशन को देखेंगे, अगर दूसरी डोज को, तो चालीस परसेंट से भी ज़्यादा पॉपुलेशन के पास दूसरी डोज है। और इसी प्रकार अगर ब्राज़ील, फ्रांस और टर्की में देखेंगे तो एक, एक कम से कम डोज बीस से पच्चीस परसेंट लोगों को दे चुके हैं और दूसरे डोज कम से कम दस से पंद्रह परसेंट लोगों को दे चुके हैं। रशिया में भी ग्यारह से ग्यारह परसेंट पहली डोज और आठ परसेंट लोगों को दूसरी डोज दे चुके हैं। रशिया के पास दूसरा बेनिफिट ये था कि उनके केसेस भी कम है और उनके पॉपुलेशन भी कम है और एरिया ज़्यादा है, तो ये उनके पास एक बेनिफिट था जिसके कारण उनका जो रेट है इंक्रीज़ का वो कम है।
तो अगर ये डेटा को हम एनालाइज करें तो हमें ये कंक्लूजन ज़रूर निकलता है कि वैक्सीनेशन से हमें फ़ायदा ज़रूर है। आइए आगे की वीडियो में देखते हैं कि किस तरह से इंडिया अगर वैक्सीनेशन अपना इंप्रूव कर ले तो कितनी देर में हम पूरा COVID अपने इंडिया से रिमूव कर सकते हैं। अगर आप इस टेबल में देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि अगर चार से पाँच महीने से ये जो वैक्सीनेशन दे रहे हैं तो अमेरिका का जो पहले वैक्सीनेशन देने से पहले जो इंक्रीज़ रेट ऑफ इंक्रीज़ था वो था फोर्टी सेवन परसेंट और उसके बाद जब चार से पाँच महीने के बाद ये रेट ऑफ इंक्रीज़ सिर्फ थ्री परसेंट रह गया है। फ्रांस में भी अठारह परसेंट था, जो कि सिर्फ एक परसेंट रह गया है। ब्राज़ील, टर्की और रशिया में ये इक्कीस, बारह और दस से तेरह, नौ और पाँच परसेंट हुआ है। लेकिन मेन यहाँ पे बात ये होती है कि अगर आप वैक्सीनेशन इंप्रूव करते हैं और अपनी सेकेंड डोज भी जल्दी से जल्दी दे पाएँ तो आपका रेट ऑलमोस्ट देखा जाए तो तीन या एक परसेंट तक परसेंट तक भी आ सकता है। तो हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि अगर 25 से 50 परसेंट आप अपनी पॉपुलेशन को अगर अच्छी फैसिलिटीज़ और अच्छे बिहेवियर पैटर्न के साथ अगर आप रखते हैं कंट्री में तो COVID को हराया जा सकता है। इंडिया में देखा जाए तो अभी तक 12 परसेंट लोगों को वैक्सीन दे चुके हैं और अगर यही परसेंटेज से अगर हम अगले भी पाँच छः महीने में ये डोज देते रहे तो 25 परसेंट लोगों को पहली डोज और सात के परसेंट आसपास लोगों को दूसरी डोज भी मिल जाएगी। और अगर यही ट्रेंड आठ से नौ महीने तक चलता रहा तो हो सकता है तो हम हम अमेरिका और फ्रांस की तरह यहाँ पर भी जो नए केसेस हैं उनको बिल्कुल हटा ही दें और जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग केसेस है वो ज़्यादातर उम्मीद करते हैं कि लोग रिकवर हो जाएंगे। तो इस वीडियो से दोस्तों हमें ये पता लगता है कि अगर हमारी जो वैक्सीनेशन की प्रॉब्लम है, वैसे जो हमारे देश में इस इस वक्त ज़्यादा प्रॉब्लम आ गई है बिकॉज़ वैक्सीनेशन अगर आप देखेंगे तो पिछले एक महीने में काफ़ी कम लगाई गई है कंपैरिजन टू उससे पहले के जो महीने थे। अगर हमें किसी तरह से वैक्सीनेशन मिल जाती हैं और हम पूरे लोगों को कम से कम अपने कम से कम अगर हम अपनी 25 से 40 या 50 परसेंट पॉपुलेशन को जल्दी से कवर कर लें तो हम COVID को यहाँ से हरा सकते हैं। तो आठ से नौ महीने तक हम उम्मीद कर सकते हैं कि COVID यहाँ से चला जाएगा। उम्मीद करते हैं कि इस साल के अंत तक हमें जो देख हम जो COVID से परेशान है हमारा देश वो इससे जीत पाएगा। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। आपको बहुत बहुत धन्यवाद।